आज का हमारा टॉपिक है आज और स्पीच में हमारा टॉपिक है एड़ वर्ब और उसकी काइंड उसकी किस्में वो इस लेक्छर में ब्यान करने लगे हैं definition करते हैं जी, adverb की, a word that modifies, modifies क्या होता है, enhances the meaning of, वो वला लफ़स, जो के modify करता है, बढ़ाता है, enhance करता है, meaning किस चीज़ का, first of all सबसे पहले, verb, फिर adjective, और फिर next आगे, an other adverb, अब यह verb के मफहूम को कैसे बढ़ाता है, देखते हैं, जी, अली वाकस, अली चलता है, यह उसके फिकरा है, is progressing rapidly, अब progress को मजीद enhance कर रहा है word rapidly, तेजी के साथ, तो फिर rapidly जो है वो एडवर्ब हो गया, next एजेकेटिव को देखते हैं जी, the boy is intelligent, लड़का जहीन है, अब दो तरह से एजेकेटिव जो है वो अपनी position रखता है, एक तो होगा intelligent boy, यानि noun से पहले, यहां पिर होगा linking verb के बाद is intelligent, तो यहां पर जो है वो linking verb के बाद है, तो intelligent जो है वो इसमें जेकेटिव हो गया, अब नीचे वाला फिकरा देखते हैं जी, the boy is undoubtedly intelligent, यह लड़का बगार किसी शक्को शुबह के intelligent है, तो undoubtedly जो है वो मफूम में इजाफा कर रहा है, adjective intelligent के, तो इसलिए undoubtedly जो है वो adverb हुआ, she is clever, clever जो है वो adjective है, she is very clever, अब clever के मफूम में इजाफा किया है very ने, तो इसलिए very जो है वो adverb हुआ, तीसरा part of speech जिसके मफूम में adverb इजाफा करता है, वो adverb ही होता है, तो adverb किसी दूसरे adverb के मफूम में भी इजाफा करता है, अली walks slowly, अब ये walk के मफूम में slowly इजाफा कर रहा है, तो slowly जो है वो adverb है, दूसरा फिक्रा देखते हैं, अली walks too slowly, अब उस adverb slowly के मफूम में to जो है वो इजाफा कर रहा है, तो to जो है वो एक और adverb के मफूम में इजाफा कर रहा है, तो to भी एक adverb है, अगला फिक्रा देखते हैं पाकिस्तान इस प्रोग्रेसिंग रैपिडली अब ये फिक्रा हमने उपर से लिए है अब प्रोग्रेसिंग वर्ब के मफूम में इजाफा कर रहा है रैपिडली तो रैपिडली जो है वो एक एडवर्ब है अब नीचे वाले फिक्रे में देखते पढ़ने लगे हैं जी, kinds of adverbs, इसमें हमने पहले simple adverbs के नाम पे जो है वो इसको लिखा है, इसकी वज़ा क्या है हम आगे बियान करते हैं, kinds में क्या है जी, adverbs of manner, adverbs of time, adverbs of place, adverbs of frequency, adverbs of degree, अब हम सबसे पहले, अब हम सबसे पहली adverb की किसम को define करने लगे है, adverb of manner, इसकी definition क्या है, an adverb which tells the way, manner, quality or state of a thing, तो किसी भी चीज़ की manner, उसका तरीका कार क्या है करने का, उसकी quality क्या है, या फिर उसकी state क्या है, ये बताता है adverb of manner, it answers how, कैसे, कैसे का ये जवाब देता है, इसकी examples क्या है, well, finally, certainly, thus, false, mostly words, and with L, Y, Lee, तो ये manner, adverb of manner होता है, mostly होता है, हर दफा नहीं होता, इसकी examples देखते हैं, अब इसमें दस जो है, इस तरह became champion, वो champion बना, तो ये जवाब दे रहा है, manner, किस तरीके से वो बना, उसको knock out करके बना, दूसरा फिक्रा, अफरीदी played well, अफरीदी खेला, कैसे खेला, well, अच्छा खेला, अगला फिक्रा, he will come here, certainly, वो यहां पर आएगा, कैसे आएगा, यकिनी आएगा, बगएर किसी doubt के आएगा, confirm आएगा, अगला फिक्रा, I purchased shirts from an ill-lit shop, मैंने shirts खरीदी, एक ill-lit shop से, shop जो है, वो नाउन है, उस नाउन के मफहूम में इजाफा कर रहा है, लिट, रोशन, अब किस तरह कर रोशन, इस adjective के मफहूम में इजाफा कर रहा है, अडवर्ब il, तो, कम रोशनी वाली दुकान से, मैंने shirts खरीदी, अगला फिक्रा, जो सवाल का जवाब दे, वो सादा adverb of manner है, और जो सवाल है how, वो interrogative adverb of manner है, तो how does he recite anthem, वो कैसे कौमी तराना गाता है, पढ़ता है, बाकी kinds of adverbs के interrogative adverbs को साथ साथ deal करेंगे, दूसरी किसम है जी, adverbs of time, the adverb which describes the time, वो बल एडवर्ब जो के वक्त को बियान करता है, it answers when, कब, ये जवाब देता है, कब का, के कोई चीज कब रूनमा हुई, वाक्या हुई, इसके examples है, ago, tomorrow, since, soon, early, afterwards, etc, तो पहली example देखते हैं जी, I completed my matriculation years ago, अब मैंने complete की है जी, अपनी matriculation, कब की है, ago, years ago, अरसा दराज, सालों पहले, तो ये जो पहले है, ये इसमें adverb है, I shall return your book tomorrow, मैं return कर दूँगा, वापिस कर दूँगा, तुम्हारी किताब, tomorrow, कल, कब, कल, Pakistan will progress soon, Pakistan तरक्की करेगा, कब, soon, जल्द ही, Ali wakes up early for school, Ali उठता है, कब, early, सुभा सवेरे, for school, school के लिए, He is singing, since childhood, वो गा रहा है, कब से, since childhood, since, वक्त के लिए इस्तमाल होता है, उस वक्त से, सादा adverb of time, के बाद, जो है, interrogative adverb of time, when, अब when, जो है, वो सवाल है, और जो दूसरे सादा हमने पढ़े हैं, ago, tomorrow, since, soon, early, afterwards, ये जवाब, तो when, जो है, adverb of time, when will you join army, तुम कब आर्मी जाइन करोगे, adverb की तीसरी किसम करने लगे हैं, जी, adverb of place, क्या होती है, adverb of place, the adverb which describes a place, जो के refer करता है, जो के बियान करता है, जो के describe करता है, किसी जगह की जानिब, it answers where, कहां, ये कहां को जो है, वो describe करता है, examples है, इसकी there, hither, above, far, near, outside, etc., तो पहला बढ़ते हैं, जी, अली is residing there, अब residing जो है, रहना, कहां रह रहा है, there, वहां पर, तो ये adverb of place है, दूसरा फिकरा करते हैं, जी, come hither, यहां, आओ, हिदर, यहां, तो यहां, जो है, वो, direction दे रहा है, किसी जगह की तरफ, तीसरा फिकरा, नवीद is living far from my house, नवीद रह रहा है, far, दूर, तो जगह की तरफ इशारा कर रहा है, कोई दूर वली जगह है, from my house, मेरे घर से, अगला फिकरा जी, I stood outside of his house and waited for him, तो मैं खड़ा हो गया, बाहर of his house, उसके घर के बाहर, अब जगह की तरफ इशारा हो रहा है, जी, घर के बाहर खड़ा हो गया, and waited for him, और उसके लिए इंतजार किया, अगला फिकरा है, please sit near the president, president के करीब बैठो, अब जो करीब बैठना है, वो place को जाहर कर रहा है, करीब हो या दूर हो, adverb of place, सादा जो है, वो तो हमारे पास थे, there, here, above, for, near, outside, अब where जो है, वो सवालिया है, है तो adverb of place ही, लेकिन ये सवाल है, और जो हमने पहले किये हैं, वो जवाब है, ये जो सवाल है, ये क्या हलाता है, interrogative adverb of place, अगली किसम करते हैं, जी, adverb की चोथी किसम है, adverb of frequency, क्या describes occurring time of an action, एक action के, कितनी दफा होने को ब्यान करता है, it answers how many, कितनी दफा, तो ये जवाब देता है, how many का, कितनी दफा का जवाब देता है, इसकी examples हैं, जी, twice, seldom, sometimes, never, often, etc, पहला विकरा देखते हैं, जी, I praised him twice, मैंने उसकी तारीफ की, कितनी दफा, दो दफा, तो twice, इसमें, adverb of frequency है, he seldom meets me, वो मुझे मिलता है, कितनी दफा, कभी कबार, seldom, तो seldom, इसमें, adverb of frequency है, अगला फिकरा, Ali sometimes defeats his senior, Ali, शिकर्स्त दे देता है, कितनी दफा, sometimes, कई दफा, तो sometimes, इसमें, adverb of frequency है, अगला फिकरा, I never tell a lie, मैं जूट बोलता हूँ, कितनी दफा, never, कभी नहीं, मैं कभी नहीं, जूट बोलता हूँ, तो never, इसमें, adverb of frequency हो गया, अगला फिकरा, पाकिस्तानी टीम, often, wins the match, पाकिस्तानी टीम, कितनी दफा जीतती है, मैंच जी, often, अकसर, अकसर मैच जीतती है, तो often, जो है, वो, इसमें, adverb of frequency हो गया, साधा adverb of frequency के बाद, हम interrogative adverb of frequency देखते हैं, वो है how many, how many जो है, वो सवाल है, और उसके जवाब हैं, जो हमने पहले पड़े हैं, twice, seldom, sometimes, never, often, यह how जो है, वो इसमें, adverb of frequency है, लेकिन कौन सा, interrogative, आखरी adverb of degree है, जी, तो देखे हैं, जी, adverb of degree क्या है, the adverb which describes the quantity or degree, जो के degree को बताता है, हद को बताता है, किस हद तक है, तो some extent, to what extent, किस हद तक है, it answers how much, कितना, यह कितना के meaning को बियान करता है, examples हैं इसकी, much, quite, rather, somewhat, partly, etc. The old man was much tired, बुड़ा आदमी, tired, थका हुआ था, कितना थका हुआ था, बहुत थका हुआ था, तो इसमें, much, जो है, वो adverb of degree है, अगला फिकरा, पाकिस्तान is progressing quite well, पाकिस्तान तरकी कर रहा है, कितनी तरकी कर रहा है, अब पहली बात तो यह के वो अच्छी तरकी कर रहा है, progressing verb के मफूम में इजाफा कर रहा है, adverb well, और adverb well के मफूम में इजाफा कर रहा है, quite another adverb, जो के adverb of degree है, अगला फिकरा, I would rather go with you instead of sitting at home, अब rather जो है, वो जाहिर कर रहा है, किसी चीज़ की बेहतरी की जानिब, किसी चीज़ की emphasis की जानिब, अब एक option go है, जाना है बंदे के और दूसरी option जो है, वो बैठना है, अब बैठे के यह जाए, तो वो जाना जो है, वो उसके लिए बेहतर है, तो वो उस बेहतरी की degree को बता रहा है, तो rather go, बेहतर है के चला जाए, rather go, तो rather जो है, वो इसमें adverb of degree है, अगला फिकरा, she is somewhat careless, careless जो है, वो इसमें executive है, अब व वो somewhat, किसी हद तक लापरवा है, तो somewhat जो है, वो इसमें adverb of degree है, किसी हद तक, अगला फिकरा, this dress is partly dirty, dirty जो है वो executive है, गंदा, अब यह dress जो है, वो गंदा तो है, कितना गंदा है, उसकी degree को ब्यान कर रहा है, partly, थोड़ा सा गंदा है, यह था यह adverb of degree, अब introgative adverb of degree, simple adverb of degree के बाद, introgative adverb of degree, अब how much जो है, वो एक सवाल है, और इसका जवाब जो है, वो हमने पड़ा है, सादा adverb, जो है, much, quite, rather, somewhat, partly, लेकिन जो, introgative adverb of degree है, वो है, how much, तो how much effort does Pakistan need to end poverty, पाकिस्तान को poverty हतम करने के लिए, कितनी effort की जरूरत है, यह था जी, adverb of degree, और यह था जी, आज का हमारा lecture, adverb और adverb की kinds,